Assalam Mu alaikum. इस वीडियो में आपके लिए एक और एक फंटास्टिक जॉब opening लेकर आया हूँ। ये जॉब opening आई है SS&C TECHNOLOGY में। SS&C TECHNOLOGY हायर कर रहा है एक एक्सेलेंट रोल के लिए। पूरा वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो के एंड में मैं आपके साथ एक और एक बोनस जॉब opening शेयर करूंगा, वहां चल रहा है वॉक इन। सो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे SS&C TECHNOLOGY की opening. वीडियो के एंड में हम डिस्कस करेंगे वो बोनस जॉब opening. वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आप चाहते हैं मैं आपके लोकेशन का जॉब शेयर करूं so please comment below. And video start करने से पहले मेरा नाम है mohammed karrar hussain। मैं इसी तरह फ्री जॉब्स और फ्री इंटर्नशिप अपडेट करता हूं। अगर आप कोई अपडेट मिस नहीं करना चाहते तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप कोई अपडेट मिस ना करें। यहाँ पर SS&C TECHNOLOGY हायर कर रहा है फॉर HEALTHCARE BPO। पहले SS&C TECHNOLOGY का नाम था DST TECHNOLOGY, इसका नाम चेंज हो चुका है, अब हो चुका है SS&C TECHNOLOGY। यहाँ पर ये हायर कर रहे हैं HEALTHCARE BPO के लिए। यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस 0 से लेकर 2 साल के बीच होना चाहिए। लोकेशन है हैदराबाद और पुणे। यहाँ पर any graduate, any post graduate including B Tech, BE, MBA can also apply. Freshers भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस अप टू 1 और 2 ईयर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपकी टाइपिंग स्पीड यहाँ पर एक्सेलेंट होनी चाहिए, 27 words per minute and ninety ninety seven percent accuracy, both numbers and paragraph. Should have a decent communication in English. ठीक है, यहाँ पर देखिए benefits, transportation, annual bonus, performance based incentive. यहाँ पर रोटेशनल शिफ्ट रहेंगे। अगर आप नाइट शिफ्ट में काम करने के लिए रेडी हो तभी इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। 2 राउंड्स ऑफ इंटरव्यू होंगे। फर्स्ट होगा HR and operation round through telephonic video conferencing. ठीक है, यहाँ पर अप्लाई करने के लिए ईमेल आईडीज़ मैंने दिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हैदराबाद के लिए डिफरेंट ईमेल आईडी है, पुणे के लिए डिफरेंट ईमेल आईडी है। ठीक है, अगर आप फ्रेशर है यूज़ कीजिए ये वाला कवर लेटर। अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट है यूज़ कीजिए ये वाला कवर लेटर। सब्जेक्ट में लिखीजिए health care domain hyphen your name, फिर आपका सीवी अटैच कीजिए, नीचे आपका कवर लेटर अटैच कर कर आप एचआर को सेंड कर सकते हैं। Now coming to the second opening, Aragon में चल रहा है वॉक इन। पहले इसका नाम था जीवीके बायो, अब इसका नाम चेंज हो चुका है, अब हो चुका है एरागन। यहाँ पर ये हायर कर रहे हैं BSc chemistry and diploma chemical freshers. Location है इसका हैदराबाद। यहाँ पर 2020 एंड 21 पास आउट ओनली एलिजिबल। ठीक है, यहाँ पर वॉक इन करने का एड्रेस मैंने यहाँ दिया है। अगर आप बीएससी केमिस्ट्री हो या फिर डिप्लोमा केमिकल अगर आपने पास आउट कर चुका है तो आप यहाँ पर वॉक इन कर सकते हैं। इसका वॉक इन चल रहा है 25 सितंबर को 9:30 AM से लेकर 10:30 PM AM तक। आप खुद वॉक इन कीजिए and please do share with your friends and do support me by subscribing my channel. Thank you, best of luck, hope you all are safe. अल्लाह हाफिज़।